भूमि अधिग्रहण Bill लोकसभा में तो पास हो गया है, राज्यसभा में क्या स्थिति होगी, बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं केंद्रीय मंत्री Narendra Singh Tomar जी। सर, लोकसभा में आपने जंग जीत ली, राज्यसभा में आंकड़े गड़बड़ दिखाई दे रहे हैं, क्या होगा?
भूमि अधिग्रहण Bill लोकसभा से पारित हो गया है। यह Bill पूरी तरह किसानों के हित में है। यूपीए सरकार ने जो Bill बनाया था उसमें लैंड एक्विजिशन होने की स्थिति ही नहीं थी। इसके कारण न तो किसानों को लाभ था और न ही रोजगार सृजित होने वाला था। आज हम सब लोग ये भली भांति जानते हैं कि लैंड एक्विजिशन माने काय के लिए सरकार लैंड एक्विजिशन करती है इरिगेशन प्रोजेक्ट के लिए। इरिगेशन प्रोजेक्ट अगर नहीं आएगा तो किसान कैसे खुशहाल होगा। सिंचाई बढ़नी चाहिए, गाँव में रोड की कनेक्टिविटी चाहिए। रोड नहीं होगी तो गाँव में रास्ता नहीं होगा, गाँव में रास्ता नहीं होगा तो गाँव का विकास नहीं होगा। नेशनल हाईवे को फोर लेन करना है, सिक्स लेन करना है, एट लेन करना है, ये समय की आवश्यकता है। रेल लाइन बिछाना है तो विकास के लिए रेल लाइन भी बिछाना है, इंडस्ट्री को खड़ा करना है, तो इसके लिए निश्चित रूप से ये संशोधन आवश्यक हो गए थे और मुझे प्रसन्नता है कि लोकसभा ने इस Bill को पारित किया है और जो आवश्यक संशोधन ऐसे लगे हैं प्रतिपक्ष के, उन पर भी सरकार ने विचार किया है और राज्यसभा में जब ये आएगा तो राज्यसभा में भी इसे समर्थन प्राप्त होगा, ऐसा मुझे लगता है।
सर, नौ संशोधन के साथ आपने ये पास कर दिया, लेकिन आप ही की सहयोगी शिवसेना वॉकआउट कर रही है, इसका अभी भी विरोध कर रही है, इससे कैसे निपटेंगे?
देखिए, जब इस प्रकार के निर्णय के लिए विषय सामने आते हैं तो सबको कन्विंस करने की आवश्यकता है। हमने प्रतिपक्षी लोगों को भी कन्विंस करने की कोशिश की है, सहयोगी दलों को भी कन्विंस करने की कोशिश की है और मुझे लगता है कि हम लोग उन्हें समझाने में सफल होंगे।
सर, एक आखिरी सवाल, ऐसी खबरें आ रही हैं कि भाजपा ने शरद यादव के पास ये खबर पहुंचाई है कि राज्यसभा में या तो आप लोग वॉकआउट करें या फिर ज़्यादा मजबूती से खड़े ना हों, क्योंकि आपके आंकड़े नहीं है राज्यसभा में।
Bharatiya Janata party under hand dealing कुछ नहीं करती है। हमारी नीति साफ है, हम सबसे विचार विमर्श करने का मन रखते हैं और सबको सहमत करने का मन रखते हैं और उसी के लिए प्रयत्न करते हैं।
बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। कैमरा पर्सन संदीप के साथ दिल्ली से हृदय यादव, न्यूज़ पॉइंट।